Good morning dear student today is our Hindi class आज हम पढ़ेंगे आपकी हिंदी की किताब से लेसन नंबर एट नर हो न निराश करो मन को। पेज नंबर थर्टी नाइन आप सब भी ओपन करो। नर हो न निराश करो मन को। आज हम चैप्टर पढ़ेंगे हिंदी की किताब से नर हो न निराश करो मन को, लेसन नंबर एट। कि इस चैप्टर में क्या बताया गया है कि मनुष्य के लिए कुछ भी असंभव नहीं है। अगर अपन कुछ भी काम के लिए कोशिश करें तो अपन कुछ भी कर सकते हैं। तो इस पोएम के माध्यम से मैथिली शरण गुप्त के द्वारा लिखी गई है। इस पोएम के माध्यम से कवि क्या कहना चाहते हैं, आज हम इसके बारे में पढ़ के समझेंगे। कुछ काम करो, कुछ काम करो, जग में रहकर कुछ नाम करो। कवि कह रहे हैं, कुछ काम करो, कुछ काम करो, जग में रहकर कुछ नाम करो। कुछ काम करो मतलब कुछ ऐसा काम करो, जग में रहकर कुछ नाम करो। जग मतलब संसार, जगत। तुम संसार जगत में रहकर कुछ ऐसा नाम करो, ऐसा कुछ काम करो जिससे अपना नाम रोशन हो। यह जन्म हुआ है किस अर्थ हो, समझो जिसमें यह व्यर्थ न हो। कुछ तो उपयुक्त करो तन को, नर हो न निराश करो मन को। ये अपना जीवन है जो जिसमें अपना जन्म हुआ है, इसका कोई मतलब हो। इसको अपन को ऐसा समझो, इसको ऐसा कोई बेकार बेकार वेस्ट नहीं करना है। इसका अपना जन्म हुआ है तो कुछ ना कुछ इसका उपयोग करना है। कुछ तो उपयुक्त करो तन को, नर हो न निराश करो मन को। कुछ तो इसका सही उपयोग करो अपना शरीर का, तन नहीं शरीर। कुछ तो सही उपयोग करो, नर हो न निराश करो मन को। मनुष्य जीवन है, तुम निराश मन को निराश क्यों करते हो? कुछ ना कुछ काम हो। धरती पर अगर तुम्हारा जन्म हुआ है तो इसको बेकार में व्यर्थ, बेकार में व्यर्थ मत करो, इसका कुछ कुछ उपयोग करो। उपयुक्त मतलब क्या होता है? सही उपयोग करो, तन सही शरीर का उपयोग करो। नर हो ना निराश करो मन को। प्रभु ने तुमको कर दान किए, सब वांछित वस्तु विधान किए, तुम प्राप्त करो उनको न हो, फिर ये दोष किसका ये दोष कहो। भगवान ने तुमको, कवि इस कविता कविता के माध्यम से क्या कहना चाहता है? ईश्वर ने तुमको सब कुछ दिया है, तुमको सब मन वांछित मतलब सब कुछ मन पसंद आपको वस्तुएं दी है, तो तुम ऐसा काम करो जिससे तुमको कुछ न कुछ प्राप्त हो। फिर ये किसका ये दोष कहो, फिर तुम किसको दोष देते हो और किसको दोष दोषी ठहराते हो। भगवान ने अपन को सब कुछ दिया है, फिर भी अपन कुछ भी करने को तैयार नहीं है। तो इस प्रकार समझो न अलभ्य किसी धन को, नर हो न निराश करो मन को। तुम ऐसा मत सोचो कि अपन को कुछ भी प्राप्त नहीं होने वाला है, अपन किसी धन को प्राप्त नहीं करने के लिए मत सोचो कि नर हो न निराश करो मन को। तो इस कविता के माध्यम से आपको कवि ने ये बताया है कि तुमने जगत में जीवन में जन्म लिया है, जीवन, ऐसा जीवन तुम्हारा जो भगवान ने आपको सब कुछ मन वांछित वस्तुएँ दी है तो तुम उसका कुछ ना कुछ उपयोग करो। तुम ऐसे मत सोचो कि हम कोशिश कर करके भी असंभव कुछ भी चीज़ नहीं है। तो मनुष्य के लिए कुछ भी चीज़ असंभव नहीं है। अगर अपन कोशिश करें तो अपन हर चीज़ को पा सकते हैं। ऐसा कोई भी नहीं है कि वो चीज़ अपन को पाना नामुमकिन है। तो जग में रहकर कुछ नाम करो। तो इस माध्यम से आपको ये बताया है कि अपना धरती पर जब जन्म हुआ है तो इसका कुछ मतलब निकालो और ऐसे ही ऐसे ही समय बर्बाद मत करो, कुछ न कुछ करो। प्रभु ने, भगवान ने अपन को सब कुछ मनपसंद चीज़ दी है, फिर भी अपन उसका कुछ भी कार्य काम करने में नहीं लगा रहे हैं। समझो न अलभ्य किसी धन को। ऐसा मत समझो कि ये कि कोई भी काम करने से अपन को धन की ही प्राप्ति हो। नर हो न निराश करो मन को। नर मतलब मनुष्य, आदमी, कि तुम नर हो और निराश, निराश मतलब उदास मत करो मन को कि मैं ये काम नहीं कर सकता। कि मनुष्य के लिए कुछ भी काम संभव है। तो अपन ऐसा, अपन को कोशिश करनी है, कुछ भी काम कोशिश करने से कभी भी हार नहीं होती। तो इस कहानी के कविता के माध्यम से आपको यही शिक्षा मिलती है कि अपन मनुष्य कुछ भी काम कर सकते हैं, कोई भी काम अपने लिए असंभव नहीं होता। ठीक इसी प्रकार फिर से इसको रिवाइज करना है और इस पोएम को अपनी नोटबुक के अंदर लिखना है। और ना समझ में आए कुछ तो आप मुझे डायरेक्टली पूछ सकते हो। धन्यवाद।